नमस्कार दोस्तों, Educational Talks में आपका एक बार फिर से स्वागत है। और दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे NDA की परीक्षा से पूछे जाने वाले बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों का एक मॉक टेस्ट पेपर। और दोस्तों इसमें हर क्वेश्चन के लिए आपको 5 से 10 सेकंड का समय भी दिया जाएगा। ऐसे ही क्वेश्चन पाने के लिए हमने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमारी वेबसाइट का लिंक भी दिया है, तो आप दोस्तों वहां से भी देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों समय को न गंवाते हुए शुरू करते हैं।
पंद्रह पुरुषों तथा पंद्रह महिलाओं के पंद्रह युग्म बनाने के तरीकों की संख्या, जबकि प्रत्येक युग्म में एक पुरुष तथा एक महिला हो, है। इसके ऑप्शन है आ एक हजार दो सौ चालीस, बी एक हजार आठ सौ चालीस, सी एक हजार आठ सौ बीस, डी दो हजार पाँच। इसका सही उत्तर है एक हजार दो सौ चालीस। अगला प्रश्न है, तीन सौ मीटर ऊंचे एक टॉवर पर खड़ा प्रेक्षक एक ही दिशा में चलती हुई दो नावों का अवनमन कोण क्रमशः साठ डिग्री व तीस डिग्री पाता है। नावों के बीच की दूरी है। इसके ऑप्शन है आ एक सौ तिहत्तर दशमलव दो मीटर, बी तीन सौ छियालीस दशमलव चार मीटर, सी पच्चीस मीटर, डी बहत्तर मीटर। इसका सही उत्तर है तीन सौ छियालीस दशमलव चार मीटर। अगला प्रश्न है, लिखित संविधान की अवधारणा ने सर्वप्रथम कहाँ जन्म लिया? इसके ऑप्शन है आ फ्रांस, बी संयुक्त राज्य अमेरिका, सी ब्रिटेन, डी स्विट्जरलैंड। इसका सही उत्तर है संयुक्त राज्य अमेरिका। अगला प्रश्न है, बौद्ध तथा जैन दोनों धर्म विश्वास करते हैं कि? इसके ऑप्शन है आ कर्म तथा पुनर्जन्म के सिद्धांत सही हैं, बी मृत्यु के पश्चात ही मोक्ष संभव है, सी स्त्री तथा पुरुष दोनों ही मोक्ष प्राप्त कर सकते हैं, डी जीवन में मध्यम मार्ग सर्वश्रेष्ठ है। इसका सही उत्तर है कर्म तथा पुनर्जन्म के सिद्धांत सही हैं। अगला प्रश्न है, हाइड्रोकार्बनों के स्रोतों की खोज तथा विकास से किसका संबंध है? इसके ऑप्शन है A national hydrocarbon corporation, B oil India, C तेल तथा प्राकृतिक gas commission, D geological survey of India. इसका सही उत्तर है तेल तथा प्राकृतिक गैस कमीशन। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में लवणता सर्वाधिक है?
इसके ऑप्शन है आ हिंद महासागर, बी लाल सागर, सी उत्तरी प्रशांत महासागर, डी उत्तरी अंध महासागर। इसका सही उत्तर है लाल सागर। अगला प्रश्न है, ब्रह्मा समाज, रामकृष्ण मिशन और आर्य समाज में क्या समानता थी? इसके ऑप्शन है आ तीनों ही राजनैतिक उद्देश्यों के लिए नहीं बने, लेकिन तीनों ने ही देशभक्ति की भावना के विकास में सहायता दी। बी तीनों ही संगठनों का प्रादुर्भाव बंगाल में हुआ। सी तीनों ही संगठनों के संस्थापकों की शिक्षा इंग्लैंड में हुई। डी तीनों ही संगठनों के संस्थापकों ने राजनीति में सक्रिय भाग लिया। इसका सही उत्तर है तीनों ही राजनैतिक उद्देश्यों के लिए नहीं बने, लेकिन तीनों ने ही देशभक्ति की भावना के विकास में सहायता दी। अगला प्रश्न है, नई फारसी काव्य शैली सबके हिंदी अथवा हिंदुस्तानी शैली के जन्मदाता थे। इसके ऑप्शन है आ Ziauddin Barani, B Afif, C Isami, D Amir Khusro. इसका सही उत्तर है अमीर खुसरो। अगला प्रश्न है, बाबर को भारत पर आक्रमण करने के लिए आमंत्रित करने वालों में से एक आलम खान। इसके ऑप्शन है आ इब्राहिम लोदी का संबंधी था तथा वह दिल्ली के राज सिंहासन का दावेदार था। बी इब्राहिम लोदी का संबंधी था, उसे देश से निष्कासित कर दिया था। सी दिलावर खान, जिसे इब्राहिम लोदी के हाथों क्रूर व्यवहार मिला, के पिता थे। डी पंजाब प्रांत का एक उच्चाधिकारी जो अपनी जाति के प्रति इब्राहिम लोदी के व्यवहार से अत्यधिक असंतुष्ट था। इसका सही उत्तर है इब्राहिम लोदी का संबंधी था तथा वह दिल्ली के राज सिंहासन का दावेदार था। अगला प्रश्न है, जनगणना 2011 के अंतिम आंकड़ों के आधार पर भारत के चार सबसे कम साक्षरता वाले राज्यों का सही आरोही क्रम है। इसके ऑप्शन है अ बिहार, राजस्थान, अरुणाचल प्रदेश, झारखंड। बी अरुणाचल प्रदेश, बिहार, झारखंड, राजस्थान। सी बिहार, अरुणाचल प्रदेश, राजस्थान, झारखंड। डी बिहार, राजस्थान, झारखंड, अरुणाचल प्रदेश। इसका सही उत्तर है बिहार, अरुणाचल प्रदेश, राजस्थान, झारखंड। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सी नदी अफ्रीका में अधिकतम मात्रा में जल लाती है? इसके ऑप्शन है आ Niger, B Nile, C Zambezi, D Zaire. इसका सही उत्तर है जायरे। अगला प्रश्न है, हाल के वर्षों में निम्न में से कौन कृषि तथा संबंधित क्रियाओं हेतु सबसे कम संस्थागत साख प्रदान कर रहा है? इसके ऑप्शन है आ वाणिज्यिक बैंक, बी विदेशी निजी बैंक, सी सहकारी बैंक, डी क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक। इसका सही उत्तर है विदेशी निजी बैंक। अगला प्रश्न है, दो जी स्पेक्ट्रम मुद्दे की जांच करने के लिए बनाई गई संयुक्त संसदीय समिति में शामिल हैं। इसके ऑप्शन है आ दोनों सदनों से प्रत्येक के पंद्रह सदस्य, बी बीस सदस्य लोकसभा से तथा दस सदस्य राज्यसभा से, सी अठारह सदस्य लोकसभा से तथा बारह सदस्य राज्यसभा से, डी सोलह सदस्य लोकसभा से तथा चौदह सदस्य राज्यसभा से। इसका सही उत्तर है बीस सदस्य लोकसभा से तथा दस सदस्य राज्यसभा से। अगला प्रश्न है, नागा लोगों के गांवों की स्थिति किस परिस्थिति के साथ संतुलन को दर्शाती है? इसके ऑप्शन है अ बाढ़ की आशंका का क्षेत्र, बी शुष्क जलवायु, सी सुरक्षा की आवश्यकता, डी ये सभी। इसका सही उत्तर है सुरक्षा की आवश्यकता। अगला प्रश्न है, लंदन में संपन्न हुए प्रथम गोलमेज सम्मेलन में भारतीय ईसाइयों का प्रतिनिधित्व किसने किया था? इसके ऑप्शन है R Rao Bahadur Srinivas, B sir Akbar Hydari, C sir A P Petru, D K T Pal. इसका सही उत्तर है के टी पाल। अगला प्रश्न है, अपने मुक्ति संग्राम में योगदान के लिए निम्नलिखित में से किस देश ने हाल ही में दिवंगत श्रीमती इंदिरा गांधी को देश का सर्वोच्च सम्मान प्रदान किया है? इसके ऑप्शन है अ दक्षिण Sudan, B Bangladesh, C Bhutan, D Slovakia. इसका सही उत्तर है बांग्लादेश। अगला प्रश्न है, अधिकांश लौह इस्पात संयंत्र कोयला उत्पादक क्षेत्रों के निकट स्थित हैं।
इसके ऑप्शन है आ क्योंकि लौह अयस्क अधिकांशतः इन्हीं क्षेत्रों में पाया जाता है, बी ताकि दोनों क्रियाओं में श्रमिकों का आदान प्रदान हो सके, सी ताकि कोयले के परिवहन पर लागत कम की जा सके, डी ताकि अधिकांश उत्पादन का उपयोग खनन क्षेत्र में ही हो जाए। इसका सही उत्तर है ताकि कोयले के परिवहन पर लागत कम की जा सके। अगला प्रश्न है, मेरा जिला मेरी योजना मिशन निम्नलिखित क्षेत्रों में से किससे संबंधित है? इसके ऑप्शन है आ शिक्षा, बी पंचायत विकास, सी स्वास्थ्य, डी बाल टीकाकरण। इसका सही उत्तर है शिक्षा। अगला प्रश्न है, भारत सरकार ने निम्न में से किस राज्य राज्य समूह के लिए विशेष हरित क्रांति परियोजना आरंभ की है? इसके ऑप्शन है आ उत्तर पूर्वी राज्य, बी बिहार व झारखंड, सी पश्चिम बंग, डी तमिलनाडु व केरल। इसका सही उत्तर है उत्तर पूर्वी राज्य। अगला प्रश्न है, धर्म आदि के आधार पर विभेद का प्रतिषेध भारत के संविधान का अनुच्छेद पंद्रह एक मूल अधिकार है, जिसे इसके अधीन वर्गीकृत किया जाएगा। इसके ऑप्शन है आ धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार, बी शोषण के विरुद्ध अधिकार, सी सांस्कृतिक और शैक्षिक अधिकार, डी समता का अधिकार। इसका सही उत्तर है समता का अधिकार। अगला प्रश्न है, भारत के निम्नलिखित राज्यों के समूहों में से कौन सा समूह पाकिस्तान से सीमा बनाता है? इसके ऑप्शन है आ जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, पंजाब तथा राजस्थान, बी पंजाब, जम्मू कश्मीर, राजस्थान तथा गुजरात, सी पंजाब, हरियाणा, जम्मू कश्मीर तथा राजस्थान, डी पंजाब, हिमाचल प्रदेश, राजस्थान तथा गुजरात। इसका सही उत्तर है पंजाब, जम्मू कश्मीर, राजस्थान तथा गुजरात। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित संशोधनों में से किस एक के द्वारा भारत के संविधान में मूल अधिकारों की सूची से संपत्ति का अधिकार हटाया गया? इसके ऑप्शन है आ तिहत्तरवां, बी तेईसवां, सी चवालीसवां, डी सात छहवां। इसका सही उत्तर है चवालीसवां। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा एक सही है? बेंगुएला धारा। इसके ऑप्शन है अ ब्राजील के तट के साथ साथ बहती है, बी दक्षिण पश्चिम अफ्रीकी तट से नीचे बहती है, सी स्पेनी और उत्तरी अफ्रीकी तट से नीचे बहती है, डी संयुक्त राज्य अमेरिका के पश्चिमी तट के साथ साथ बहती है। इसका सही उत्तर है दक्षिण पश्चिम अफ्रीकी तट से नीचे बहती है। अगला प्रश्न है, विरामावस्था में रखा हुआ एक कण अचानक बराबर द्रव्यमान के दो भागों में विभाजित हो जाता है, जो कि चलने लगते हैं। कण के दोनों भाग। इसके ऑप्शन है आ समान वेग से एक ही दिशा में चलेंगे, बी समान वेग से एक दूसरे से विपरीत दिशा में चलेंगे, सी अलग अलग वेगों से किन्हीं भी दो दिशाओं में चलेंगे, डी अलग अलग वेगों से विपरीत दिशाओं में चलेंगे। इसका सही उत्तर है समान वेग से एक दूसरे से विपरीत दिशा में चलेंगे। अगला प्रश्न है, यदि पृथ्वी अचानक अपनी धुरी पर घूमना बंद कर दे तो पृथ्वी के ध्रुवों पर किसी वस्तु का भार होगा। इसके ऑप्शन है आ पहले भारों के बराबर, बी पहले से ज्यादा, सी पहले से कम, डी अक्षांश के अनुसार बदलेगा। इसका सही उत्तर है पहले भारों के बराबर। अगला प्रश्न है, रेलगाड़ी के पथ को मोड़ों पर अंदर की ओर कुछ ढलाव बैंक ऑन कर्व्स दे देते हैं, क्योंकि ऐसा करने पर। इसके ऑप्शन है आ घर्षण बल पैदा नहीं होता है, बी रेलगाड़ी का भार कम हो जाता है, सी पृथ्वी द्वारा लगाए गए प्रतिक्रिया बल के क्षैतिज घटक से आवश्यक अपकेंद्रीय बल प्राप्त होता है, डी पृथ्वी द्वारा लगाए गए प्रतिक्रिया बल के क्षैतिज घटक से आवश्यक अभिकेंद्रीय बल प्राप्त होता है। इसका सही उत्तर है पृथ्वी द्वारा लगाए गए प्रतिक्रिया बल के क्षैतिज घटक से आवश्यक अभिकेंद्रीय बल प्राप्त होता है। अगला प्रश्न है, जब एक पिघली हुई धातु का ताप केल्विन तथा फ़ारेनहाइट तापमापी द्वारा मापा जाता है तो दोनों तापमापियों में बराबर ताप आता है।
सेल्सियस तापमापी पर धातु के ताप का मान होगा। इसके ऑप्शन है अ 232 डिग्री सेल्सियस, बी 276 डिग्री सी, सी 301.25 डिग्री सेल्सियस, डी 574.25 डिग्री सेल्सियस। इसका सही उत्तर है 301.25 डिग्री सेल्सियस। अगला प्रश्न है, जब प्रकाश की किरण कांच से वायु में जाती है तो निम्न में से किस वर्ण के लिए क्रांतिक कोण का मान न्यूनतम होगा? इसके ऑप्शन है अ बैंगनी वर्ण, बी हरा वर्ण, सी पीला वर्ण, डी लाल वर्ण। इसका सही उत्तर है बैंगनी वर्ण। अगला प्रश्न है, बाहरी चुंबकीय प्रभाव से बचाने के लिए यंत्रों के चारों तरफ किया जाना चाहिए। इसके ऑप्शन है आ कांच परिरक्षण, बी लौह परिरक्षण, सी रबर परिरक्षण, डी ताम्र परिरक्षण। इसका सही उत्तर है लौह परिरक्षण। अगला प्रश्न है, यदि दो विद्युत बल्बों को जिनके प्रतिरोधों का अनुपात एक अनुपात दो है नियत विभव से समांतर क्रम में जोड़ा जाए तो उनके द्वारा क्षय होने वाली शक्तियों का अनुपात होगा आ एक अनुपात एक, बी एक अनुपात दो, सी एक अनुपात चार, डी दो अनुपात एक। इसका सही उत्तर है डी दो अनुपात एक। अगला प्रश्न है, 20 सेंटीमीटर की फोकस दूरी वाले एक समतलोत्तल लेंस के समतल भाग को यदि कली कर दिया जाए तो वह एक अभिसारी दर्पण की तरह कार्य करेगा जिसकी फोकस दूरी होगी लेंस का अपवर्तनांक इज इक्वल टू एक डॉट पाँच है। इसके ऑप्शन है अ 20 सेंटीमीटर, बी 40 सेंटीमीटर, सी 30 सेंटीमीटर, डी 10 सेंटीमीटर। इसका सही उत्तर है 10 सेंटीमीटर। अगला प्रश्न है, नाभिकीय संलयन प्रक्रिया के समय। इसके ऑप्शन है अब दो हल्के नाभिक संयुक्त होकर एक भारी नाभिक बनाते हैं, साथ ही अन्य उत्पाद भी प्राप्त होते हैं।
बी एक भारी नाभिक पर तापीय न्यूट्रॉनों की बमबारी की जाती है। सी एक हल्के नाभिक पर तापीय न्यूट्रॉनों की बमबारी की जाती है। डी एक भारी नाभिक स्वयं ही दो खंडों में विभाजित हो जाता है। इसका सही उत्तर है दो हल्के नाभिक संयुक्त होकर एक भारी नाभिक बनाते हैं, साथ ही अन्य उत्पाद भी प्राप्त होते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा एक सूचना का सर्वाधिक प्रभावी वाहक? इसके ऑप्शन है आ केबल, बी सूक्ष्म तरंग, सी रेडियो तरंग, डी ऑप्टिकल फाइबर। इसका सही उत्तर है ऑप्टिकल फाइबर। अगला प्रश्न है, गतिमान इलेक्ट्रॉन की गति को निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रभावित नहीं करता? इसके ऑप्शन है आ गति की दिशा में लगा विद्युत क्षेत्र, बी गति की दिशा में लगा चुंबकीय क्षेत्र, सी गति की दिशा में लंबवत लगा विद्युत क्षेत्र, डी गति की दिशा में लगा लंबवत चुंबकीय क्षेत्र। इसका सही उत्तर है गति की दिशा में लगा विद्युत क्षेत्र। अगला प्रश्न है, बंद कमरे में एक मनुष्य जलते हुए कोयले के साथ सो जाता है। कुछ समय बाद वह मूर्छित हो जाता है। यह किसके कारण हुआ? इसके ऑप्शन है आ कमरे में कार्बन डाइऑक्साइड का होना, बी कोक, सी रक्त में कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन उपस्थित होने के कारण, बी चारकोल। इसका सही उत्तर है रक्त में कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन उपस्थित होने के कारण। अगला प्रश्न है, ग्रेफाइट में विभिन्न परतें किसके द्वारा जुड़ी रहती हैं? इसके ऑप्शन है आ सहसंयोजक बंध, बी आयनिक बंध, सी हाइड्रोजन बंध, डी वांडरवाल्स बल। इसका सही उत्तर है वांडरवाल्स बल। अगला प्रश्न है, सही तथ्य का चयन करें। इसके ऑप्शन है आ सभी अयस्क खनिज होते हैं, बी सभी खनिज अयस्क होते हैं, सी खनिज अयस्क नहीं हो सकता, डी एक अयस्क खनिज नहीं हो सकता। इसका सही उत्तर है सभी अयस्क खनिज होते हैं। अगला प्रश्न है, रूबी एक लाल रंग का कीमती पत्थर है। इसके लाल रंग का कारण है। इसके ऑप्शन है A iron oxide, B zinc oxide, C chromium oxide, D calcium oxide. इसका सही उत्तर है क्रोमियम ऑक्साइड। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसका प्रयोग अंतर्दी में किया जाता है? इसके ऑप्शन है आ प्रकाशिक रेशे, बी कांच रेशे, सी कांच तंतु, डी नायलॉन रेशे। इसका सही उत्तर है प्रकाशिक रेशे। अगला प्रश्न है, परासरण के परिणाम स्वरूप विलयन का आयतन। इसके ऑप्शन है आ क्रमशः घटता है, बी क्रमशः बढ़ता है, सी प्रभावित नहीं होता है, डी पहले बढ़ता है तथा फिर घटता है। इसका सही उत्तर है क्रमशः बढ़ता है। अगला प्रश्न है, कार्बोक्सिलिक अम्ल जो जल में अधिकतम विलेयता रखता है। इसके ऑप्शन है आ थैलिक अम्ल, बी सक्सिनिक अम्ल, सी मैलोनिक अम्ल, डी सैलिसिलिक अम्ल। इसका सही उत्तर है मैलोनिक अम्ल। अगला प्रश्न है, भाप आसवन को किसके निष्कर्षण के लिए उपयोग किया जाता है? इसके ऑप्शन है आ आवश्यक तेलों, बी वसीय अम्लों, सी खनिज तेलों, डी उच्चतर एल्केनों। इसका सही उत्तर है आवश्यक तेलों। अगला प्रश्न है, धातु जो सर्वाधिक आसानी से फोटो इलेक्ट्रॉन देती है। इसके ऑप्शन है A lithium, B sodium, C calcium, D caesium. इसका सही उत्तर है सीजियम। अगला प्रश्न है, पालक में कौन सा अम्ल उपस्थित होता है? इसके ऑप्शन है आ लैक्टिक अम्ल, बी ऑक्सैलिक अम्ल, सी सिट्रिक अम्ल, डी टार्टेरिक अम्ल। इसका सही उत्तर है ऑक्सैलिक अम्ल। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन आंखों के लिए आवश्यक पोषक की पूर्ति के लिए आनुवांशिक रूप से बदला गया फसल उत्पाद है?
इसके ऑप्शन है आ सुनहरा चावल, बी पद्मा, सी बीटी कपास, डी फ्लेवर सेवर। इसका सही उत्तर है सुनहरा चावल।
तो चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको हमारी यह वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिए। सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन का बटन भी जरूर दबाइए ताकि आगे हमारी आने वाली वीडियो आपको इसी तरह समय समय पर मिलती रहे। और दोस्तों, ऐसे ही क्वेश्चन पाने के लिए हमने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमारी वेबसाइट का लिंक भी दिया है, तो आप ऐसे ही क्वेश्चन वहां से भी देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, आगे मिलते हैं नई वीडियो के साथ। धन्यवाद।